अस्सलाम वालेकुम, Programmer Cheema here. इस सीरीज़ की पिछली वीडियो में हमने देखा कि pointers और अरेज किस तरह से एक ही हैं और हमने ये देखा कि अरे को फंक्शन के अंदर किस तरह से इस्तेमाल किया जा सकता है। ये जो pointer arithmetic का टॉपिक है ये इंतहाई छोटा टॉपिक है। बेसिकली हम इसमें ये देखने लगे हैं कि pointers के साथ addition subtraction कैसे होती है। थोड़ा बहुत हमने addition subtraction पिछली वीडियो में भी किया, जो आपको शायद उसका अंदाज़ा ना हुआ हो, लेकिन इस वीडियो में वो क्लियर हो जाएगा। अच्छा, ये जो pointer arithmetic का जो कॉन्सेप्ट है ये कॉन्सेप्ट ऑफ मेमोरी एड्रेस वाली वीडियो के साथ बहुत जुड़ा हुआ है। तो अगर आपको वहाँ मेमोरी एड्रेस की समझ नहीं आई कि मेमोरी एड्रेस किस तरह से काम करती है और पॉइंटर का क्या ताल्लुक है मेमोरी एड्रेस के साथ, मेमोरी जो होती है मेमोरी स्टोरेज उसके साथ क्या कॉन्सेप्ट है, अगर आपको उसकी नहीं समझ आई तो फिर आपको pointer arithmetic की भी शायद इतनी अच्छी ना समझ आए। अब हम आगे बढ़ते हैं और वी एस कोड में देखते हैं कि ये आखिर क्या चीज़ है। तो आप ये देख सकते हैं वर्ड्स जो है स्ट्रिंग की अरे है, ठीक है, इसमें पांच लफ्ज़ हैं, first second third fourth fifth. और अब मैं इसको एक पॉइंटर के अंदर डालने लगा हूँ स्ट्रिंग एस्टरिस्क पी वर्ड्स, ठीक है, और फिर वर्ड्स को हमने सीधा सीधा डाल दिया। तो ये जो वर्ड्स है ये होगा पहला एलिमेंट, जाहिर है। अब हम ये करते हैं कि हम सी आउट करते हैं वर्ड्स ज़ीरो को और हम सी आउट करते हैं एस्टरिस्क पी वर्ड्स, सेम ही चीज़ है। ये इसका जो आउटपुट आएगा वो होगा फर्स्ट, जहाँ तक हमें समझ है। अगर हम वर्ड्स ब्रैकेट ज़ीरो की बजाय ये भी कर लें तो सेम ही चीज़ है, ठीक है ना। बल्कि हम ऐसा करते हैं इस पर भी ये करके देखते हैं और आ, हाँ, अब C T L F five करते हैं तो ये देखें दोनों का आउटपुट आया है first, word zero P word zero, यानी कि ज़ाहिर है ये सेम है। और ये हमने पिछली वीडियो में अच्छे से समझा था कि क्यों pointers और अरे सेम ही चीज़ होती है, ठीक हो गया। तो अब अगर हम मैं यहाँ वन लिखता हूँ, ठीक है ना, वन यहाँ भी लिखूँ तो क्या होगा देखते हैं। C T L F five और यहाँ सेकंड बोल दिया। पी वर्ड्स चूँकि वर्ड्स के पहले मेमोरी एड्रेस पे था तो वन से वो अगले मेमोरी एड्रेस पे चला गया, अगले मेमोरी एड्रेस, यानी कि फ़र्ज़ करें चार बाइट साइज़ है एक स्ट्रिंग का, तो इसका मतलब ये है कि अगर मैंने यहाँ वन लिखा है तो वो चार बाइट्स क्रॉस करके पांचवी बाइट पे चला गया। पांचवी बाइट पर उसने कहा कि यहाँ होगा स्ट्रिंग और फिर उसने स्ट्रिंग निकाला सेकंड, ठीक हो गया। इसकी मिसाल आप इस तरह से ले लें कि ये है पहला, पहले चार बाइट्स जो कि फर्स्ट को बताते हैं कि यहाँ फर्स्ट है, ठीक है। अब ये हैं दूसरे चार बाइट्स, अगले चार बाइट्स, और उसके बाद उससे अगले चार बाइट्स, उसके बाद उससे अगले चार बाइट्स और एंड पर, ठीक है, इस तरह से। तो हो ये रहा है कि जब हम पी वर्ड्स वन लिखते हैं तो ये इन चार बाइट्स को क्रॉस करता है और पांचवें बाइट पर आकर ये सेकंड वाला पूरा पढ़ लेता है, ठीक है ना। सेकंड देखकर वो प्रिंट कर देता है। तो पी वर्ड्स वन में ये हो रहा है। और पी वर्ड्स वन जो है वो दरअसल ये है पी वर्ड्स प्लस वन और एस्टरिस्क पीछे लगाएं, ठीक हो गया। P words plus one, pointer के अंदर एक हम ऐड कर रहे हैं। पॉइंटर के अंदर एक ऐड करने का मतलब है कि जो पॉइंटर की जो टाइप है उसका साइज है ना वो आगे बढ़ा देता है। मतलब चार बाइट्स है ना, फर्ज करें एक स्ट्रिंग का साइज चार बाइट्स है और ये स्ट्रिंग का पॉइंटर है, तो ये चार बाइट्स आगे बढ़ जाएगा अगर इसमें वन ऐड किया, यानी कि इधर आ गया टू पर, ठीक है। और फिर हमने जब उसको प्लस वन करके एस्टरिस्क किया तो उसने सेकंड हमें दिखा दिया, ठीक हो गया। यही काम हम यहाँ भी कर सकते हैं, ठीक हो गया। वो ये चीज़ हमने पिछली वीडियो में भी देखी थी। ये तो है टेम्पोरेरी, ठीक है ना, कि प्लस वन किया और फिर उसने सी आउट कर दिया प्लस वन पे, ये था टेम्पोरेरी। मैं जो अभी बात करने लगा हूँ वो है परमानेंट मेमोरी एड्रेस चेंज की, ठीक हो गया। तो परमानेंट मेमोरी एड्रेस चेंज से क्या मुराद है, अब यहाँ देखें कि मैंने लिखा है asterisk P word P words plus one endl, तो इससे सेकंड आ गया, ठीक है। अब मैं फिर सी आउट करता हूँ और यहाँ लिखता हूँ एस्ट्रिस्क पी वर्ड्स, तो यहाँ आएगा फर्स्ट, ठीक है ना, फर्स्ट आएगा इधर। तो ये पिछला वाला प्रोग्राम स्टॉप करते हैं और अब इसको रन करते हैं सी टी एल एफ फाइव। तो आप यहाँ देख सकते हैं पहले इसने बोला है सेकंड पी वर्ड्स प्लस वन पर, ठीक है, क्योंकि वर्ड्स जो अरे है उसका जो दूसरा एलिमेंट है वो सेकंड है, जाहिर है। और फिर उसके बाद हमने एस्ट्रिस्क पी वर्ड्स किया तो फर्स्ट आ गया, ठीक है। और मेरे ख्याल से ये आपको पहले ही समझ थी, ये कोई इतनी रॉकेट साइंस नहीं है। तो अब जो मैं अरिथमेटिक की बात कर रहा हूँ उसका मतलब यह है कि मैं यहाँ अब लिख दूँ P words is equal to P words plus one, यानी कि कह लें कि मैंने इंक्रीमेंट कर दिया, एक नंबर क्या किया, इंक्रीमेंट बढ़ा दिया। और उसको बढ़ाने के बाद मैं मतलब ये वाला छोड़ देता हूँ लाइन, क्योंकि अब तो हमने पक्का बढ़ा दिया, ठीक है ना। अब मैं ये एस्ट्रिस्क पी वर्ड्स करता हूँ तो देखें क्या होता है। तो जनाब हमारा सेकंड आ गया, ठीक है ना। इस दफ़ा हमने प्लस वन नहीं लिखा पी वर्ड्स के साथ, क्योंकि प्लस वन पीछे हो चुका है, ठीक है ना। यहाँ हमने प्लस वन कर दिया, इंक्रीमेंट, अब ये यहाँ ही बैठा हुआ है पॉइंटर, ठीक है ना। और इसी को हम अरिथमेटिक कहते हैं। हम यहाँ पी वर्ड्स प्लस वन की बजाय ये भी लिख सकते थे, पी वर्ड्स प्लस वन, या फिर हम लिख सकते थे प्लस इक्वल टू वन, मतलब जो भी आपको बेहतर लगे, ठीक हो गया। तो यहाँ मैं इसी तरह प्लस वन की बजाय प्लस थ्री भी कर सकता हूँ, ठीक हो गया। प्लस थ्री करूँगा तो क्या होगा, ये देखें फोर्थ आ गया, क्योंकि हमने तीन ऐड किया है। अब इसी तरह हम यहाँ कर सकते हैं P words minus equal to five, ठीक है, P words minus equal to five किया, और अब मैं सी आउट कर रहा हूँ asterisk P words and L, ठीक है। आप देखते हैं क्या होगा, सी टेल एफ फाइव, और ये देखें प्रोग्राम क्रैश हो गया, ठीक है ना। लिटरली अभी थोड़ी देर के लिए स्क्रीन आई थी और फिर क्रैश हो गया, क्योंकि माइनस फाइव किया तो आप कहाँ देख रहे हो, ठीक है ना। ये थ्री किया फोर, फोर हो गया ना, फोर में माइनस फाइव करें तो ये तो फर्स्ट से भी पीछे चला जाएगा। तो इसको हम कहते हैं सेगमेंटेशन फॉल्ट कह लो, या जो भी इसके लिए सही वर्ड है। वैसे सेगमेंटेशन फॉल्ट ही से कहते हैं कि आप अरे से बाहर निकल गए, अरे की रेंज से आउट हो गए हो, ठीक हो गया। और अरे की रेंज से जब आप आउट हो जाओ और फिर उस, उसे असेस करने की कोशिश करो तो प्रोग्राम क्रैश हो जाता है। ये गलत चीज़ है। माइनस इक्वल टू फाइव की बजाय माइनस इक्वल टू टू करता हूँ, ठीक हो ना। देखना भी तो है ना कि चलता भी है माइनस या नहीं। तो ये देखें फोर्थ और सेकंड, ठीक है ना। यहाँ पहले ज़ीरो पे था, प्लस थ्री हुआ फोर्थ, और माइनस टू हुआ सेकंड पे आ गया। Pointer arithmetic में मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन नहीं है, सिर्फ addition और subtraction है। मुझे उम्मीद है आप लोगों को pointers की समझ आ गई होगी। चार वीडियोस में मैंने इसको डिवाइड किया क्योंकि ये इंतहाई इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ये जो pointers का जो है ना मसला, ये आगे आप बहुत बार देखेंगे कि pointers जो हैं हर जगह टांग अड़ाते हैं, ख़ास तौर पे सी प्लस प्लस में। और pointers का जो कॉन्सेप्ट है ना, ये बंदे का सॉलिड होना चाहिए, क्योंकि जो आगे Programming होगी ना उसमें pointers जो हैं वो बहुत बहुत ज़्यादा रोल अदा करेंगे, ठीक है ना। फ़र्ज़ करें आपने कोई डेटा स्ट्रक्चर बनाना हो या फिर कोई भी बड़ा डेटा हो जिसके साथ आपने काम करना हो, तो pointers हमेशा वहाँ आ जाते हैं। तो बस यही टॉपिक था। अब आपको चाहिए कि आप pointers की प्रैक्टिस करें, चारों वीडियोस को एक बार फिर देखें और उनके, उनको लिखें, pointers को लिखें और चला कर देखें, रेफरेंसेस को भी लिखें, फंक्शंस के अंदर pointers और अरेज डालें और इसकी प्रैक्टिस करें, ठीक है ना। Pointer arithmetic आज टॉपिक दिखाया, इसको भी आप देख लीजिएगा। अगर आपने यहाँ तक देख ली है ना सारी वीडियोस शुरू से लेकर pointers तक, तो यकीन करें आपने एक तरह से कह लें बेसिक्स सीख ली हैं Programming की, अच्छे खासे बेसिक्स सीख लिए हैं। और अब आप काफ़ी कॉम्प्लेक्स काम कर सकते हैं Programming के अंदर अगर आप थोड़ा जहन लड़ाएं तो। अपना ख्याल रखें, अपनी फैमिली का ख्याल रखें और हमेशा खुश रहें।
इसी तरह आप coding देखते रहिए ट्यूटोरियल्स मेरे, और Programmer Cheema को सब्सक्राइब भी कर दें अगर आपको समझ आई है pointers की। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।